आर्बो रुपे का सोना जो छुपा के रखा था समंदर के नीचे और ये सोने के पीछे था माफिया गैंक का नजर लेकिन कुछ चोर मिलके पोलिस के आखो में धुल जोके पूरा सोना चुरा लेता है लेकिन ये चोरी चोरी नहीं रहा जाती है बन जाता है एक बदला और वो सेगंटो में किसी भी लोकर को खोल सकता था जॉन वेनिस में उसकी बेटी स्टेला को फोन करता है स्टेला जॉन से बहुत प्यार करती है क्योंकि इस दुनिया में उसके पापा के अलाबा उसका और कोई नहीं है जॉन स्टेला से कहता है जोन उन चोरों से सोना चुराने का पलान करता है इस काम के लिए जोन चारली से मिलता है चारली था इस पलान का मास्टर माइंट अब दोनों मिलके बाकी टीम के मिम्बर से मिलता है इन में से एक का नाम था लिफ्टियर और ये बॉम बनने में एक्सपार्ट था दुसरा का नाम था रॉब रॉब बहुत अच्छा ड्राइबिंग करता था इसके बाद टीम का पाचवा मिम्बर को देखते हैं जिसका नाम था लाइल लाइल खुद को नैपस्टर बुलाता था क्यूंकि उसने एक सौप्टेयर बनाया था जो उसके दोस्त ने चोड़ी किया था जब वो सो रहा था लाइल एक कम्पूटर एक्सपार्ट था जो किसी भी सिस्टेम को आसानी से हैक कर सकता था अब सबी मिलके चोड़ी करने का प्लैन करता है इदर जीस बिल्डिंग में सोना था वहाँ टीम का और एक मिम्बर पहले से ही मौजुद था जिसका नाम था स्टीब जोन स्टीब को कॉल करता है और प्लैन का स्टेटा जाना चाता है स्टीब कहता है कि यहाँ सब कुछ ठीग है अब लाइल अपना सिस्टेम को स्कैन करके जहाँ पे सोना रखा हुआ है उसका लोकेशन स्कैन कर लेता है इदर जोन और बाकी चार उस बिल्डिंग के नीचे वाला टानिल में गुच जाता है दरसल भेनी शहर पूरा पानी के उपर था जिस करण से सबी घर के नीचे ऐसा टानिल बना हुआ था अब सोना रखा था पहला फ्लोर पर और स्टीब था उसके नीचे वाले फ्लोर पर और उसके नीचे था जॉन और बाकी लोग इसके बाद प्लैन के मुतबिक स्टीब वहां लिक्विड एक्स्प्लोजिव लगा देता है जहां सोने का लोकर रखा था इसके बाद ब्लाश्ट करते हैं लोकर सीधा रॉब के बोर्ड में गिरता है और तुरंद रॉब और लाइल लोकर लेकर वहां से भाग जाता है लेकिन दोनों जो लोकर लेकर भाग रहा था दरासल वो नकली लोकर था असली लोकर तो वो पानी के नीचे डूब गया था और इस प्लैन में फज जाता है पॉलिस पॉलिस नकली लोकर के पीछे भागता है लेकिन रॉब अपने ड्राइविंग स्किल से उन से पीछा चुड़ा लेता है अब जॉन पानी के नीचे उस लोकर को खोलने लगता है उसके साथ बागी चार भी वहां मौजुद था इदर ज जॉन उस लोकर को खोल लेता है और सब मिलके अंदर का पूरा सोना लेके बाहर चला जाता है आगे के सिन में हम एक बरफिले पहार को देखते हैं जहां सब मिलके सेलेब्रेशन कर रहा था बहुत सब अपने इच्छाओं को जाहिर कर रहा था कि वो लोग सोना बेच के क्या करेंगे लेकिन श्टीब को पूछने से श्टीब उसका कुछ जबब नहीं देता है इसके बाद सब मिलके वहां से निकल जाता है कुछ दूर जाने के बाद एक ड्रीस पार करते वक सामने एक गाड़ी आके उनको रोक देता है गाड़ी से कुछ आदमी निकल के आता है लेकिन दूसरे एक गाड़ी में टकड़ा के वो लोग नीचे पानी में गिर जाता है और डूब जाता है इदर उपर से स्टीब लगाता रफायरिंग करता रहता है ताकि सब को मार सके लेकिन पानी के नीचे सब लोग ऑक्सिजन माच लगा लेता है कुछ दिर बाद जौन का बोड़ी पानी के उपर आ जाता है स्टीब समझ जाता है कि सब मर गया है और वो वहां से चला जाता है इदर सब बच जाते हैं बस जौन मर जाता है चार्ली जॉन को गोद में लेके बहुत रोता रहता है क्योंकि ओ जॉन से बहुत प्यार करता था और उनका रिस्पेक्ट भी करता था इसके बाद एक साल गुजर जाता है अगले सिम में हम देखते हैं कि चार्ली स्टेला से मिलने आया है चार्ली स्टेला से कहता है कि उन्हे स्टेप का पता चल गया है और सोना उसके घर के अंदर लोकर में रखा है। स्टेप अगले हफ़ते वो सोना किसी को बेचने जा रहा है। हम उससे पहले उस सोना को चुरा लेंगे। और लोकर खोलने में तुम हमें मदद करोगी। स्टेला चार्ली से बहुत गुस्से में थी चार्ली स्टेला को समझाने की कोशिश करता है कि उस सोने पे उसका कोई दिल्चस्पी नहीं है वो तो बाद स्टीप से वो सुना चुरा के जौन का मौत का बदला लेना चाहता है लेकिन स्टेला को जबाब नहीं देती है और चार प्रश्टेवर्टी लगा हुआ था जिसे तोड़ना नामुम्किन था लाइल कहता है कि आज तक बहुत ने कार्शन सेगर्टी सिस्टेम को तोड़ने की कोशिश की है लेकिन कोई सफल नहीं हो पाया है अब लाइल स्टीब का घर का नक्षा लेने के लिए एक प्लान करता है इधर रॉब एक दिन पहले केबल कमपणी का एक लड़की को पटा के उसका गाड़ी का चाबी का चाबी का चाब ले लेता है और स्टेला उससे एक नकली चाबी बना लेती है इसके बाद स्टेला बैन लेके केबल कमपणी का ड्रेस लागा के स्टीब के घर जाती है स्टे श्टेला को देखके उसे फ्लैट करने लग जाता है लेकिन श्टेला उस पे ध्यान नहीं देती है और लोकर के सामने चले जाती है फाइनली उसे लोकर दिख जाती है अब वापा जाते वक श्टीब उसे डिनार के लिए पूछता है लेकिन श्टेला कुछ जवाब नहीं दे और गाड़ी का मोडिफिकेशन करवाता है। इधर एक प्रॉब्लिम था। उस शहर में इतना जाम होता था कि 20 मिनिट का रास्ता पार करने के लिए एक घंटा लग जाता था। लाइल उस शहर का पुरा CCTV को हैक कर लेता है। ताकि चोरी के दिन रास्ता क्लियर कर सके। इधर लेप्टियर स्टीब का घर का में गेट तोड़ने के लिए एक बॉम बना लेता है। अगले सीन में देखते हैं कि स्टीब उसका सोने का इटा बेचने के लिए एक आदमी के पास जाता है। लेकिन उस आदमी को सोना देखते पता चल जाता है कि ये सोना इटली से और इससे उसे सख हो जाता है कि चार्ली ने उसके भाई को मारा है इसलिए वो चार्ली को मारनी के लिए निकल जाता है इसके बाद आता है वो दिन जब चार्ली स्टीब के घर में जाके सोना चुराएगा श्टीब रात को डिनर के लिए निकल जाता है और चार्ली अपने टी कोड़ी का रास्ता बंद हो जाएगा डिनर करते करते स्टीप स्टेला को अपने घर लेके जाना चाहता है लेकिन स्टेला माना कर देती हैं स्टेला कहती है कि मैं इंसान पर भरोसा कर सकती हूं लेकिन उनके अंदर छूपे शैतान पर कभी भरोसा नहीं कर सकती और इस बात से स्टीब समझ जाता है कि स्टेला जॉन की बेटी है क्योंकि जॉन हमेशा ये बात करता रहता था अब स्टीब स्टेला को पकल लेता है और पूसता है कि उसके साथ और कौन-कौन है तब ही वहाँ चारली को देखके स्टीब कहता है कि मैं तुम्हें कभी सोना चुराने नहीं मैं घर का पूरा सेकूर्टी सिस्टेम को रिसीट कर दूँगा चारली गुसा होके वहाँ से बापा चला जाता है इधर पता चलता है कि स्टीब एक बुलेट प्रूप ट्रक और एक हेलिकप्टर मंगाया है चारली समझ जाता है कि स्टीब सोने को घर से निकल के दूसरे ज ग्राउंड से ट्रक का हाइड नाप लेता है और जिस ट्राक में सोना है उसका पता कर लेता है इसके बाद लायल ट्राफिक को कलियर करते हुए ट्रक को वहाँ जाने के लिए मजबूर कर देता है जहां वो लोग प्लान करके रखा था इधर चारली, रॉब और स्टेला काल लेके एक Metro Station में घुज जाता है और Metro Track होते हुए वहाँ पहुँच जाता है जहां ट्राक पहुचने वाला था लाइल Metro System को हैक करके एक Metro को प्लैट्फरम में रोग देता है अब ट्राक वहाँ पहुचते ही लेप टियर Metro का टानल के उपर ब्लास्ट कर देता है जिससे ट्राक सिधा नीचे मैन होल पे गिरता है और इधर उस ब्लास्ट की हुए जगा को रेंच अगर ढग देता है इधर नीचे चार्ली और बाकी सब ट्राक का गेर तोड़ देता है और स्टेला लॉकर खोलने के लिए आगे आती है अब स्टेला फिर से लॉकर खोलने की कोशिश करती है और इस बर वो लॉकर को खोल देती है लॉकर का दरवजा खोलते ही देखते हैं उनके सामने 27 मिलियोन डॉलर का सोना पड़ा हुआ है अब चारली और बाकी सब तुरंट उस सोने को गारी में लोट करने लग जाता है सोना निकल लेने के बाद तीनो गारी लेके वहां से निकलने लगता है इदर स्टीब का आदमी उनका पीछा करने लगता है लेकिन तीनों अपने ड्राइबिंग स्किल से सब को चक्मा देके वहां से निकल जाता है लेकिन अभी भी मुसीबत खत्म नहीं हुआ था अब स्टीब हिलिकपटर लेके तीनों का पीछा करने लगता है और इस बर तीनों अलग-अलग दिशा में चला जाता है अब स्टीब चारली का गारी का पीछा करता है लेकिन चारली स्टीब को एक गराज में फसा के वहां से निकल जाता है अब तीनों गारी एक वेर हाउस के अंदर एक कांटेनर में घुच जाता है थोड़ी दिर में वहां स्टीब भी आ जाता है अब स्टीब के सामने आ जाता है चारली, चारली कहता है कि आप ये सोना मेरा है, तुमने हमारा पार्टनर जॉन को हमसे छिन लिया है, अगर बचना चाहते हो तो यहां से चले जाओ, लेकिन स्टीब चारली पर पिश्टल तान देता है, तब ही पीछे से चारली का आदमी अब सामने आती है श्टेला श्टेला पहले सी गुश्य में थी श्टेला श्टीब के मूँपर एक जोर से पंच मरती है और चार्ली का आदमी श्टीब को वहाँ से लेके जाता है अगले सी में दिखते हैं कि रॉब अपना मन पसंद कार खरिद लिया है और उसका एक रूम मह यहां पर खतम हो जाती है